दोस्तों, आज मैं जिस मूवी को एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, उसका नाम है wrong turn 4. ये एक बहुत ही खतरनाक भूतिया फिल्म है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस फिल्म को कमजोर दिल वाले ना देखें। तो चलिए बढ़ते हैं एक्सप्लेनेशन की ओर। तो मूवी के शुरुआत में हमें एक सेरोटेनियन दिखाया जाता है। यहाँ पर उन लोगों को रखा जाता है जो डी फॉर्म होते हैं। इनका डी फॉर्म होने का कारण है कि ये अपने परिवार के साथ संबंध बनाकर बच्चे पैदा करते हैं और ये सीनियर डॉक्टर दूसरे डॉक्टर को मिलाते हैं यहाँ के सबसे खतरनाक पेशेंट से, जिसका नाम होता है थ्री फिंगर सॉटूथ और वन आई। वो डॉक्टर बताते हैं कि जब हम इन्हें पकड़े तब तक ये अपने माँ बाप को मार चुके थे। फिर वो दोनों को वहाँ से जाने के बाद ये तीनों को दिखाया जाता है। इन तीनों भाइयों में थ्री फिंगर बहुत ही बुद्धिमान होता है। वो एक हेयर पिन की मदद से चैन की लॉक खोलने की कोशिश करता है और लास्ट में लॉक खोल देता है और उसके बाद सभी कैदियों को वहाँ से आजाद कर देता है और वो तीनों उस डॉक्टर को भी मार देते हैं और ये सीन यहीं कट हो जाती है। फिर हमें कुछ साल बाद की सीन दिखाया जाता है जिसमें नौ स्टूडेंट अपने दोस्त के फंक्शन में जा रहे होते हैं कि वो रास्ते भटक जाते हैं और वहाँ तेज हवाएं चलने लगती है तो वो तूफान में फंस जाते हैं और तभी वहाँ उन्हें एक इमारत दिखती है और ये वही सेरोटोमियम है जहाँ आज से कुछ साल पहले थ्री फिंगर ने डॉक्टर को मारकर सभी कैदियों को आजाद कर दिया था। फिर वो सब स्टूडेंट वहाँ पहुँचते हैं तो उन्हें एहसास हो जाता है कि पहले यहाँ हॉस्पिटल थी और अब बंद पड़ी है। फिर नौ में से तीन लोग बेड ढूंढने कमरे में जाते हैं। वो तीनों में से एक लड़का जिसका नाम मार्टिन था वो अचानक उसकी चीखें सुनाई देती है तो वो दोनों लड़कियां डर जाती है और उसे देखने के लिए कमरे में जाती है, पर मार्टिन उसके साथ मजाक कर रहा था। ये देखकर वो लड़कियां उस पर गुस्सा हो जाती है और वहां से चली जाती है। और फिर हम देखते हैं कि उन तीनों भाई में से एक भाई जिसका नाम ओवानाई था वो उन सबको पीछे से देख रहा होता है। फिर वो लड़का मार्टिन जिसने मजाक किया था वो अकेले ही जनरेटर को ऑन करने जाता है तो वहाँ अचानक लाइट आ जाती है। फिर ये देखकर सब खुश हो जाते हैं। फिर रात होता है, सबके सब अपने अपने कमरे में सो रहे थे। तभी मार्टिन को नींद नहीं आ रही थी, तब वह टहलने के लिए चला जाता है और तभी वो देखता है कि उनका दोस्त जिसके यहाँ जाना था वो वहाँ सामने खड़ा है, तो उसे देखकर वो आगे उसके पास जाने लगता है और जैसे ही उसके पास पहुँचता है तो देखता है कि उसकी मौत हो गई है। इससे पहले कि वो सबको बताने जाते कि उसके पीछे वन आई आ जाता है और उस लड़के को भी मार देता है। फिर सुबह उठकर देखते हैं कि मार्टिन गायब है और उसका सामान भी गायब है, तो इन लोगों को लगता है कि मार्टिन उसके साथ मजाक कर रहा होगा, इसलिए ये लोग उसे ढूंढने लगते हैं और इनमें से चार लोग नीचे प्लेसमेंट में जाते हैं जहां कैदियों को रखा जाता था। फिर उन्हें वो तीनों खूंखार कैदियों का सेल दिखता है जहां खून लगा हुआ था और वहां के नज़ारे देखकर वो सब समझ गए थे कि यहाँ कुछ तो गलत होता है। फिर वो चारों अपने दोस्त को ढूंढने अलग अलग डायरेक्शन में चले जाते हैं। उनमें से एक लड़की किचन में चली जाती है तो वो देखती है कि आदमखोर उनके साथी को मार रहा था। ये देखकर वो लड़की यहाँ से भाग जाती है और सारी बात अपने दोस्तों को बताती है। फिर वो लोग वहाँ से निकलने का प्लान बनाते हैं, पर इससे पहले कि वो वहाँ से निकल पाते हैं, वो आदमखोर उनके एक साथी को गले बांधकर लटका देता है। फिर उनके दोस्त उसे बचाने की कोशिश करता है, लेकिन वो उसके खून से लथपथ होकर नहा जाता है। इतने कोशिश करने के बाद भी वो अपने दोस्त को नहीं बचा पाए। फिर वो लोग वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनके स्लो मोशन चल नहीं रही थी, क्योंकि इन तीनों भाइयों ने स्लो मोशन के स्पार्क प्लग को निकाल दिया था। ये सब देखकर उन सबको कुछ समझ में नहीं आ रही थी कि वो क्या करें। फिर उसमें से एक लड़की जो स्केटिंग में मास्टर थी, वो फैसला करती है कि स्केटिंग करते हुए मदद के लिए आगे जाएगी। फिर वो चली जाती है। क्योंकि यहाँ तेज बर्फ पड़ रही थी और इन लोगों के पास गर्म कपड़े नहीं थे, इसलिए वो लोग आगे नहीं जा सकते थे। फिर वो लोग जल्दी से भागकर एक कमरे में खुद को बंद कर लेते हैं और अपने सेफ्टी के लिए उनके पास हथियार भी नहीं थे। लेकिन प्लेसमेंट में ये लोग ढेर सारे हथियारों को देखे थे, इसलिए कुछ लोग हथियार लेने के लिए नीचे आते हैं। तभी वहाँ पर थ्री फिंगर इन लोगों को पीछे पड़ जाता है। तब ये लोग एक केज में छिप जाते हैं। फिर जब थ्री फिंगर वहाँ से चला जाता है तो ये लोग बाहर निकल कर भागने लगते हैं और इधर सौतूत ऑफिस में छेद कर देता है और सारा को पकड़ लेता है। तभी उसकी सहेली सौतूत के हाथों में ब्लेड मारती है तो सौतूत उसे छोड़ देता है। और इधर ये लोग भागकर कमरे में जा रहे थे तो सबसे पीछे डेनियल था। तभी वहाँ वन आई डेनियल को पकड़ लेता है और उसे बांध देता है। और जब ये लोग कमरे में पहुँचते हैं तो देखते हैं कि डेनियल उनके साथ नहीं है। फिर ये लोग डेनियल को बचाने का फैसला करते हैं और जब वो वहाँ जाते हैं तो देखते हैं कि तीनों भाई मिलकर डेनियल के मसल्स को काटकर तेल में फ्राई करके उसे खा रहे हैं। ये देखकर वो फैसला करते हैं कि वो तीनों इन्हें मारे, इससे पहले हमें उन पर अटैक करना होगा। फिर वो उन तीनों पर अटैक कर देते हैं और तीनों को एक सेल में बंद कर देते हैं। उनमें से एक लड़का उन्हें जलाने लगता है, लेकिन वहाँ एक लड़की उसे मना कर देती है। वो उसे ऐसा करने नहीं देती है। वो कहती है कि ये पागल है, कुछ दिनों में ठीक हो जाएगा, तुम इस पर नजर रखो। ऐसा कहकर वहाँ से चली जाती है और डेनियल उस पर नजर रखने लगता है। डेनियल वहाँ अकेले पहरा दे रहा था और पहरा देते देते वहीं सो जाता है। और इधर थ्री फिंगर के लिए सबसे अच्छी बात यह थी कि उसे उसी लॉकअप में बंद किया गया था जो आज से उनतीस साल पहले खोलकर उसे भागा था। और इनके लिए सबसे अच्छी बात यह थी कि वो हेयर क्लिप अभी भी वहीं गिरी हुई थी। फिर थ्री फिंगर अपने स्मार्टनेस दिखाकर वो लॉकअप को खोल लेता है और बाहर आ जाता है और ये लोग कायल को पकड़ लेते हैं। और थोड़ी देर बाद केनिया वहाँ देखने आती है कि सब ठीक है कि नहीं। तभी वो देखती है कि कायल वहाँ नहीं है और वो तीनों भी लॉकअप तोड़ के भाग गए हैं। फिर केनिया अपने दोस्तों को बताती है कि वो तीनों लॉकअप तोड़ के भाग चुके हैं। अब इसके बाद क्या होता है वो आगे की कहानी आपको पार्ट टू वीडियो में मिलेगी, जो कि जल्द ही इस चैनल पर अपलोड करूंगा। बाकी ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं पार्ट टू वाले वीडियो में।